हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है Varun chitra, StudyQuick पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। इस वीडियो में mains level di की जो हमारी सीरीज चल रही है एग्जैक्ट एग्जाम लेवल क्वेश्चंस, उसका यहाँ पे सेट 5 हम आज करने वाले हैं। तो चलिए देखते हैं आज की डीआई क्या है। क्या आपके सामने डीआई है, यहाँ पे देखिए आपके सामने इन्फॉर्मेशन लिखी हुई है, आप इसको अच्छे से पढ़िए, केयरफुली रीड करिए, समझने की कोशिश करिए और इसका पहला क्वेश्चन बनाने की कोशिश करिए। ठीक है, इस डीआई के लिए मैं आपको 5 मिनट दूंगा, आप अच्छे से अपने हिसाब से इसको बनाइए।
Time over. उम्मीद करता हूँ आपको DI समझ में आ गई होगी और आपसे पहला क्वेश्चन भी बन गया होगा। जिनसे बन गया है बहुत अच्छा, जिनसे नहीं बन पाया है कोई बात नहीं। अब हम इसकी बेसिक अप्रोच सीखेंगे, क्या इसकी बेस्ट अप्रोच रहेगी इसको सोल्व करने की। चलिए चलते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। जैसा कि मैं आपको हर DI में बोलता हूँ, बहुत ही डीपली हम सबसे पहले इंफॉर्मेशन पढ़ेंगे। StudyQuick sold 3 types of electronic gadgets, laptop, mobile and earphone. StudyQuick तीन तरह के इलेक्ट्रॉनिक गैजेट सोल्ड कर रहा है, जिसमें लैपटॉप, मोबाइल एंड ईयरफोन है। ओके, एट their stores, अपनी स्टोर्स के ऊपर। StudyQuick has stores in three different city in area labelled in the chart. Chart में दिया गया है दिल्ली, मुंबई एंड कोलकाता, इन तीन जगह पे वो ये तीन गैजेट्स को सोल्ड कर रहा है। Okay, the chart below also show the average revenue received from selling of each earphone. अब, अब देखिए यहाँ पे जो मार्क करने वाली चीज़ है वो है ईच ईयरफोन, और यहाँ पर एवरेज भी यहाँ पर दिया है, average revenue. Okay, and the revenue received from selling of earphone as percentage of total revenue received. Okay, यहाँ पे दो चीज़ें बोली गई है। यहाँ पे जो लाइन दी गई है 60, 70, 80, 90, ये सारी एवरेज को शो करेगी हर एक ईयरफोन की, ईच ईयरफोन की। ओके, रेवेन्यू यहाँ पर शो करेगी एवरेज के फॉर्म में जितनी भी नीचे वाली लाइन दी गई है। ओके, और ये जो यहाँ पर लाइन दी गई है 0, 10, 20, 30, 40, 50, ये परसेंटेज दिया गया है किसका, revenue received from sale of earphone, जितने भी ईयरफोन है उससे जो रेवेन्यू मिला अपॉन टोटल रेवेन्यू, और नीचे आएगा टोटल रेवेन्यू। ये कैसे पता चला? ये ऐसे पता चला, एज लिखा है यहाँ पे, एज के बाद जो भी चीज़ लिखी होती है वो नीचे जाती है। जैसे कि मैं आपको पिछले डीआई में बता चुका हूँ, आउट ऑफ टोटल का मतलब क्या होता है और विद रिस्पेक्ट टू का मतलब क्या होता है। ऐसे ही यहाँ पर एज का मतलब होता है जो भी एज के बाद चीज़ लिखी हुई है उसमें से हम ये चीज़ निकाल रहे हैं, उसमें से परसेंटेज बता रहे हैं। तो नीचे आएगा यहाँ पे टोटल रेवेन्यू और ऊपर आएगा यहाँ पे टोटल रेवेन्यू ईयरफोन का। Okay, into hundred is equal to जो भी परसेंटेज आएगी वो यहाँ पे गिवन है। देखिए जैसे वाई के लिए निकालेंगे तो 35% है और एक्स के लिए निकालेंगे तो यहाँ पे 45% है, क्योंकि 40 और 50 के बीच में यहाँ पर कहीं एक पॉइंट है, ये रहा एक्स, तो इसलिए इसका 45 हो जाएगा, और यहाँ 30 और 40 के बीच में कहीं वाई है तो यहाँ पे 35% हो जाएगा। ओके, इतना सबको क्लियर है। दूसरा यहाँ पर और नीचे हमारे को दिया गया है एवरेज रेवेन्यू। एवरेज रेवेन्यू का मतलब हमारा हो गया, एवरेज रेवेन्यू का हमारा मतलब हो गया total revenue, okay, total revenue upon, upon total Q N T quantity. ठीक है, यहाँ पर एवरेज रेवेन्यू का मतलब कितना है, टोटल रेवेन्यू जितना भी होगा और टोटल क्वांटिटी जितनी भी होगी उसको डिवाइड कर देंगे तो पर एक ईयरफोन की हमारे पे एवरेज आ जाएगी। ओके, इतना सबको क्लियर है। अब देखते हैं इस क्वेश्चन का बेस्ट सोल्यूशन क्या होगा। अब देखिए इस तरह की आपको जैसे ही दिखे यहाँ पे कुछ फॉर्मूला बेस दिया ही है, तो आप सबसे पहले उस फॉर्मूले को कहीं साइड में लिख के रख लो। उससे क्या होगा, आपका माइंड चलेगा कि उस फॉर्मूले को कैसे यूज़ करना है। देखिए कैसे अपन लिखेंगे, अपन ऐसे लिख सकते हैं। सबसे पहले मैं ये परसेंटेज वाला लिख रहा हूँ, अपन ऐसे लिख सकते हैं इसको, revenue earphone upon total revenue into hundred is equal to percentage, ठीक है, जो भी परसेंटेज दी है। एक तो ये हमारे को फॉर्मूला दे रखा है, दूसरा हमारे को यहाँ पे एवरेज का दे रखा है। एवरेज का क्या दे रखा है, total revenue upon total quantity, ठीक है, इसी से तो एवरेज आएगी, तो ये इज इक्वल टू एवरेज हो जाएगा हमारे, ठीक है। ये दो चीज़ें हमने साइड में लिख के रख ली, अब इनका बहुत यूज़ आने वाला है जब भी यहाँ पर ये दी गई है, ठीक है। अब चलिए अब अपन देखते हैं, क्वेश्चन पढ़ते हैं। क्वेश्चन वन क्या कह रहा है, revenue earned from selling of earphone from X and store Y is same. देखो रेवेन्यू किसका, ईयरफोन्स का, जितने भी ईयरफोन्स को बेचा है एक्स और वाई में वो सेम है, तो ऐसे मैं लिख सकता हूँ रेवेन्यू, ठीक है, earphone X is equal to Y, revenue earphone, इसका भी ईयरफोन का रेवेन्यू और उसका भी ईयरफोन का रेवेन्यू इक्वल होगा। ये मैं इक्वेशन फर्स्ट बोल सकता हूँ। आगे क्या बोल रहा है, total revenue earn from store Y is 2400 more than store X. मतलब टोटल की बात हो गई है यहाँ पे, टोटल रेवेन्यू वाई में से अगर मैं एक्स को माइनस करूँगा तो मुझे 2400 रुपीज़ मिलेंगे, क्योंकि वाई ज़्यादा है तो वाई में से ही हमारे को एक्स माइनस करना पड़ेगा, तब जाके हमारे को 2400 रुपीज़ ज़्यादा मिलेंगे, तो इज इक्वल टू 2400। तो ये हमारी हो गई इक्वेशन सेकंड। इतना सबको क्लियर है, बिल्कुल बेसिक से बताने जा रहा हूँ, यहाँ तक आप सबको क्लियर है। अब देखिए अब हमारे को कैसे चलना है। अब हमारे को सबसे पहले यहाँ पर रेवेन्यू ईयरफोन एक्स का निकालना पड़ेगा, फिर उसको वाई के इक्वल रखना पड़ेगा। तो मैं रेवेन्यू ईयरफोन का कैसे निकाल सकता हूँ, तो देखो मैं यहाँ से निकाल सकता हूँ, यहाँ से मैं निकाल सकता हूँ। कैसे निकाल सकता हूँ, देखो यहाँ पे टोटल रेवेन्यू निकालना है अगर मुझे, तो मुझे एवरेज पता होना चाहिए, टोटल क्वांटिटी पता होना चाहिए, ठीक है। तो अब देखो मेरे को एवरेज तो पता है, यहाँ पे एवरेज गिवन है, देखो एक्स को मार्क कर लो और वाई को मार्क कर लो, इन दोनों पे ही बात होने वाली है। तो देखो एक्स का एवरेज हमारे को 90 गिवन है, तो मैं इसी को, मैं इसी वाले फॉर्मूले को वापस लिख रहा हूँ। यहाँ पे देखो कैसे लिख रहा हूँ, टोटल रेवेन्यू मुझे नहीं पता तो मैं टी आर कर लेता हूँ और मैं एक्स का निकाल लेता हूँ, मैं छोटा एक्स भी लिख लेता हूँ। टोटल क्वांटिटी मान लेता हूँ, उसके अंदर टोटल क्वांटिटी में N, N number of earphone होंगे, कुछ ना कुछ क्वांटिटी तो माननी पड़ेगी, तो मैं यहाँ पे मान लेता हूँ एन नंबर ऑफ ईयरफोन्स होंगे एक्स के अंदर, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर कितने ईयरफोन है, कितने लैपटॉप हैं, कितने मोबाइल हैं, यहाँ पर गिवन नहीं है। तो मैंने ईयरफोन की बात चल रही है तो ईयरफोन को मैंने एन मान लिया और एवरेज मुझे इज इक्वल टू में मिल जाएगी, यहाँ पर गिवन है 90, ठीक है, यहाँ पे 90 गिवन है तो मैंने 90 रख दिया। तो टोटल रेवेन्यू एक्स का मैं कह सकता हूँ, इस एन को मैं ऊपर भेज दूँ तो 90 एन आ जाएगा। इतना सबको क्लियर है, 90 एन कैसे आया, ठीक है। अगर यहाँ पर एक्स का 90 एन आ गया रेवेन्यू टोटल, तो मैं कह सकता हूँ वाई का भी यही होगा, वाई का भी 90 एन होगा, क्योंकि हमारे को फर्स्ट इक्वेशन क्या कह रही है, revenue earphone X revenue earphone Y is equal to, तो वाई का भी 90 एन होगा। तो इतना सबको क्लियर है, अपन ने टोटल रेवेन्यू निकाल लिया ईयरफोन्स के लिए। ये सिर्फ ईयरफोन्स की बात हो रही है यहाँ पे स्पेशली, ठीक है, ईयरफोन्स की बात हो रही है, ओके, इतना सबको क्लियर है।
क्योंकि यहाँ पे जो हमने फॉर्मूला लिखा है ये सिर्फ ईयरफोन के लिए लिखा है, क्योंकि यहाँ पे ईयरफोन का ही एवरेज दिया गया है, ठीक है। यहाँ तक सबको क्लियर है। अब चलिए आगे बढ़ते हैं। रेवेन्यू ईयरफोन एक्स का और वाई का इक्वल टू नाइन्टी एन है, ठीक है, ये हमने निकाल चुके थे हम, ठीक है। अब देखो ये जो फॉर्मूला है इसके अंदर हमारे को क्या क्या गिवन है, इसमें हमारे को क्या क्या गिवन है। देखो हमारे को रेवेन्यू ईयरफोन का गिवन है, हमने निकाला नाइन्टी एन, तो मैं नाइन्टी एन लिख देता हूँ। अभी मैं एक्स की बात कर रहा हूँ, अभी हम सिर्फ एक्स को निकाल रहे हैं, ठीक है। मैं नाइन्टी एन लिख दिया। टोटल रेवेन्यू पता है कि एक्स का नहीं पता, तो इसको टी आर लिख लो। हंड्रेड तो हमारे को पता है हंड्रेड ही है, हंड्रेड लिख लो। और परसेंटेज हमारे को यहाँ पे गिवन है, देखो एक्स के लिए यहाँ पे परसेंटेज गिवन है फोर्टी और फिफ्टी के बीच में, तो ये कितना हो जाएगा, फोर्टी फाइव परसेंट हो जाएगा। तो मैं कह सकता हूँ यहाँ पे फोर्टी फाइव आएगा। अगर यहाँ पे फोर्टी फाइव आ गया तो मैं टोटल रेवेन्यू निकाल सकता हूँ। टोटल रेवेन्यू इधर भेज देता हूँ, फोर्टी फाइव नीचे भेज देता हूँ, तो ये इक्वेशन बन जाएगी ninety N upon forty five into hundred is equal to total revenue of X. तो यहाँ से मेरा आ जाएगा टू, तो ये आ जाएगा two hundred N is equal to total revenue of X. तो यहाँ पे मेरा टोटल रेवेन्यू निकल गया एक्स का। ऐसे ही मैं वाई का भी निकाल सकता हूँ। वाई का निकालने के लिए मुझे यहाँ पर वाई के लिए भी टोटल ईयरफोन का रेवेन्यू चाहिए होगा, जो कि नाइन्टी एन है अपॉन टोटल रेवेन्यू मुझे नहीं पता वाई का कितना है, तो मैं टी आर वाई लिख लेता हूँ, इंटू हंड्रेड कर देता हूँ। और वाई की परसेंटेज मुझे मालूम है, यहाँ पर गिवन है thirty five percent, thirty five percent, तो मैं यहाँ पे थर्टी फाइव लिख देता हूँ, ठीक है। अब मैं यहाँ पे टी आर वाई इधर फेंक देता हूँ, थर्टी फाइव नीचे फेंक देता हूँ, तो ये आ जाएगा ninety N upon thirty five into hundred is equal to total revenue of Y. तो यहाँ पे मैं काट देता हूँ, सेवन फाइव ज़ा थर्टी फाइव और ये एटीन टाइम्स कट जाएगा, तो ये आ जाएगा eighteen hundred N upon seven. ये आ गया मेरा टोटल रेवेन्यू ऑफ वाई का। अब इन दोनों के बीच में डिफरेंस हमारे को यहाँ पे दी गिवन है ट्वेंटी फोर हंड्रेड, तो मैं इन दोनों का डिफरेंस निकाल देता हूँ टू हंड्रेड एन और eighteen hundred N upon seven में, और इसको यहाँ पे मैं टू थाउजेंड फोर हंड्रेड के बराबर रख देता हूँ। देखिए कैसे, eighteen hundred N upon seven minus two hundred N, क्योंकि क्वेश्चन में कहा था total revenue earn from Y is more, Y का ज़्यादा है तो वाई में से टू हंड्रेड एन माइनस होगा और ये is equal to होगा ट्वेंटी फोर हंड्रेड। तो यहाँ से एलसीएम ले लो, यहाँ पर आ जाएगा eighteen hundred N minus fourteen hundred N, और ये जो सेवन है ये इधर इंटू हो जाएगा, ठीक है। अब इनका डिफरेंस आएगा फोर हंड्रेड और वो भी मैं नीचे इसके भेज देता हूँ, twenty four hundred into seven upon four hundred, तो ये मेरा कट जाएगा सिक्स टाइम्स, तो एन बराबर आ जाएगा फोर्टी टू। तो एन बराबर आ गया मेरा फोर्टी टू। इतना सबको क्लियर है, बिल्कुल बेसिक से बताया। एन हमने माना था एक्स के अंदर जितने भी ईयरफोन हैं वो हमारे एन नंबर हैं, तो एन मेरा आ गया यहाँ पे 42, तो एक्स के अंदर आ गए 42 ईयरफोन्स। हमारा एक आंसर तो निकल गया। Find the total earphone sold from store X and Y. अब वाई का निकालना है। वाई का निकालने के लिए आपको पता है अगर टोटल रेवेन्यू आपका 90 एन है, मतलब 90 इंटू एन। अब मैं ये वाला फॉर्मूला यूज़ कर रहा हूँ, total revenue 90 upon N, total quantity नहीं मालूम तो टी क्यू लिख दूँ यहाँ पे, नहीं मालूम। एवरेज हमारे को पता है, वाई के लिए एवरेज यहाँ पे गिवन है 70, तो मैं यहाँ पे 70 रख देता हूँ और टी क्यू को इधर ले जाता हूँ, 70 को नीचे फेंक देता हूँ, तो क्या हो जाएगा 90 इंटू एन की वैल्यू निकाली 42, 70 नीचे आ जाएगा और टोटल क्वांटिटी वाई में आ जाएगी, एक जीरो से एक जीरो कैंसिल, ये सिक्स टाइम्स गया तो नाइन सिक्स जा फिफ्टी फोर, तो 54 आ गई यहाँ पे वाई के अंदर और एक्स के अंदर 42 थी, टोटल प्लस करेंगे 96 आएगा, 96 हमारा आंसर हो जाएगा। तो कैसा लगा आपको पहला क्वेश्चन? उम्मीद करता हूँ आपके सारे कंसेप्ट क्लियर हो गए होंगे, कैसे हमने इन दोनों फॉर्मूले का यूज़ करके बार बार इनको यूज़ में लेके आंसर तक पहुँचे। तो कभी भी आपके पास ऐसे फॉर्मूले वाली डीआई आएगी तो आप उसको ऐसे सॉल्व कर सकते हैं। अगर आप फॉर्मूला सामने लिख लोगे तो ईजी हो जाएगा आपके लिए उसको मैनिपुलेट कर पाना। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। ये आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसके लिए मैं आपको एक मिनट दे रहा हूँ, आप इसको बनाइए जल्दी से। टाइम ओवर। उम्मीद करता हूँ आपसे क्वेश्चन बन गया होगा। चलिए अब इसका सोल्यूशन देखते हैं। क्वेश्चन सेकंड में बोल रहा है if total revenue earn from store R S Z respectively then find the total number of earphones. Earphones पे ही बात अटकी आके, sold from store R S Z. अब देखिए हमारे को जो जो गिवन होता है वहीं से हमारे को डीआई को पकड़ना होता है। तो हमारे को टोटल रेवेन्यू गिवन है, तो मैंने आपको दो फॉर्मूले लिखवाए थे। क्या लिखवाए थे? रेवेन्यू ईयरफोन का ऊपर आएगा और टोटल रेवेन्यू नीचे आएगा, इंटू हंड्रेड होगा और यहाँ पे परसेंटेज आएगी वैल्यू। तो टोटल रेवेन्यू आप सबके पास गिवन है, तो आपको यहाँ तक तो गिवन है, आपको यहाँ तक पहुँचना है। यहाँ तक पहुँचने के लिए आपको एक और फॉर्मूला इन्होंने दिया हुआ है, रेवेन्यू Earphone upon total quantity is equal to average, ये आपको इन्होंने गिवन करा हुआ है। अब देखिए आप इसका यूज़ करिए, आपके पास क्या-क्या है और क्या-क्या नहीं है, आपके सामने खुद इसका सॉल्यूशन निकल के आ जाएगा। तो आपने देखा आपको टोटल रेवेन्यू तो उन्होंने यहाँ पे दे रखा है, सबका अलग-अलग दे रखा है। अब आपको यहाँ पे रेवेन्यू ईयरफोन तक पहुँचना है। रेवेन्यू ईयरफोन के लिए आपको पहुँचने के लिए क्या करना पड़ेगा, आपको यहाँ पर एवरेज के साथ टोटल क्वांटिटी को इंटू करना पड़ेगा। देखो रेवेन्यू ईयरफोन तक पहुँचने के लिए आपको यहाँ पे एवरेज इंटू टोटल क्वांटिटी करना पड़ेगा, जब भी तो आप रेवेन्यू ईयरफोन तक पहुँचोगे। तो मैंने देखा एवरेज मुझे गिवन है, किसकी बात हो रही है, आर की बात हो रही है। आर में एवरेज कितना है, मुझे यहाँ पे 90 दिया हुआ है। आर में अगर 90 एवरेज है, टोटल क्वांटिटी ईयरफोन की कितनी है मुझे नहीं पता, मैं आर है तो आर ही मान लेता हूँ, 90 आर हो गई तो मैं ऐसा कह सकता हूँ 90 आर अपॉन आर का टोटल कितना दे रखा है one seven one double zero into hundred is equal to R का परसेंटेज कितना दे रखा है 20, तो मैं यहाँ पे 20 लिख सकता हूँ। क्या इतना सबको समझ में आया? मैं आर की बात कर रहा हूँ सिर्फ, आर का मुझे टोटल रेवेन्यू भी गिवन है, ये मैंने फॉर्मूले में रख दिया, ये मैंने इससे निकाल लिया। रेवेन्यू ईयरफोन निकालने के लिए एवरेज को टोटल क्वांटिटी से इंटू कर दिया, एवरेज गिवन थी 90 एन, टोटल क्वांटिटी गिवन नहीं थी तो मैंने आर मान ली, R number of earphones R के अंदर होंगे, तो यहाँ पर मेरे को टोटल रेवेन्यू मिल गया 90 आर, तो मैंने वो 90 आर यहाँ पे रख के उसका यूज़ करा और इस फॉर्मूले में इसको यहाँ पे मैंने पुट कर दिया। अब देखिए यहाँ से दो ज़ीरो से मैं दो ज़ीरो काट सकता हूँ, ये मैं काट सकता हूँ 19 टाइम्स, तो आर की वैल्यू मेरी कितनी आ जाएगी, देखो 19 ऊपर उधर जाएगा, ठीक है, तो ये कितना आ जाएगा 38 और 1 0, और ये 0 से मेरा एक 0 ये भी कट जाएगा, तो आर कितने आ गए 38। तो मैंने आर क्या माने थे, टोटल क्वांटिटी ईयरफोन की आर के अंदर, तो आर के अंदर कितनी आ गई ईयरफोन्स, 38 ईयरफोन्स are के अंदर मेरे पास आ गए, ठीक है। ऐसे ही मैं एस का भी निकाल सकता हूँ, जेड का भी निकाल सकता हूँ। अगर मेरे कंसेप्ट क्लियर है तो मैं इस स्टेप को बहुत जल्दी कर सकता हूँ। देखिए कैसे करूँगा, मैं एस का निकाल रहा हूँ। एस का निकालने के लिए मुझे एस की एवरेज पता होनी चाहिए। एस की एवरेज देखिए यहाँ पर आई मेरी 125, 120 और 130 के बीच में, तो मैं लिख सकता हूँ 125 एस अपॉन एस का यहाँ पर दे रखा है 11000 into hundred is equal to S का यहाँ पे परसेंटेज गिवन है 25, तो मैं ये दो ज़ीरो से दो ज़ीरो सीधा काट देता हूँ और एस निकालने के लिए 25 ये मैं इधर भेज देता हूँ 110 और 125 नीचे ले आता हूँ, 125 नीचे आ गया, ये 25 से 5 टाइम्स कट गया और ये आ गया मेरा 22। तो एस में ईयरफोन्स मेरे आ गए 22 ईयरफोन्स।
इतना सबको क्लियर है। ऐसे ही मैं जेड का भी निकाल लेता हूँ। जेड का निकालने के लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, जेड का देखना पड़ेगा। जेड का है मेरा यहाँ पर वन वन फाइव, मतलब एक सौ पंद्रह जेड अपॉन टोटल इसका गिवन है ट्वेंटी थ्री थाउजेंड, तो मैंने ट्वेंटी थ्री थाउजेंड नीचे लिखा, इंटू हंड्रेड करा, इज इक्वल टू जेड की मेरे को परसेंटेज यहाँ पे गिवन है ट्वेंटी फाइव, तो मैंने ट्वेंटी फाइव लिख दी। इस फॉर्मूले का यूज़ हो रहा है और इस फॉर्मूले का यूज़ हो रहा है सारे क्वेश्चन में। फॉर्मूले वाली डीआई जब भी आए तो आप फॉर्मूला सामने लिख के ही क्वेश्चन को करिए। तो यहाँ से दो ज़ीरो से दो ज़ीरो कट हो गया, ये आपको पता है फाइव टाइम्स आता है तो मैंने फाइव टाइम्स लिख दिया। एक ज़ीरो यहाँ पे था तो वो ज़ीरो मैंने यहाँ भेज दिया, फाइव को मैं नीचे लाऊंगा तो ये आ जाएगा फिफ्टी। तो जेड में कितने आ गए मेरे पास, जेड में आ गए मेरे पास फिफ्टी। सबको प्लस कर दो, थर्टी एट, ट्वेंटी टू और फिफ्टी, कितना आ जाएगा ये ज़ीरो, ये टेन हो गया, वन कैरी, फाइव और फाइव टेन और इलेवन, वन वन टेन। तो इसका आंसर आ गया एक सौ दस ईयरफोन्स हो गए इन टोटल में। तो ये हो गया हमारा आंसर। तो ये थी इसकी बेसिक अप्रोच। कैसा लगा आपको क्वेश्चंस, डीआई कैसी लगी आपको? इसी लेवल का हमारे एग्जाम में आता है, बिल्कुल कंसेप्चुअल होता है, आपको बस बेसिक से इसको पकड़ना होता है। ठीक है, चलिए थर्ड क्वेश्चन पे चलते हैं। थर्ड क्वेश्चन आपके लिए होमवर्क रहेगा, आप इसका स्क्रीनशॉट ले लो या पोस्ट कर लो और इसका आंसर आप मुझे कमेंट सेक्शन में देना। और ये आपका लास्ट क्वेश्चन है, इसको भी आप पोस्ट करके या स्क्रीनशॉट लेके इस क्वेश्चन को भी ट्राई करिए, खुद से बनाने की कोशिश करिए। आपको मैं बेसिक्स पूरा बता चुका हूँ इस डीआई का। और आपको ये डीआई कैसी लगी प्लीज़ कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिएगा और इसके आंसर्स भी मुझे आप कमेंट सेक्शन में दीजिएगा। किसी को भी डाउट आता है तो आप मुझे बताइए, मैं इसका सोल्यूशन आपको प्रोवाइड कराऊंगा फिर। और अगर आपको इस वीडियो से ज़रा सा भी बेनिफिट हुआ है तो please like share and subscribe जरूर करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट mains level की डीआई के साथ।